नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का rationalworld में। दोस्तों, आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं जो ब्राह्मणिकल सिस्टम में 33 करोड़ देवी देवता हैं, ऐसा हमें बताया गया है। अब चूँकि लीपापोती भी हो रही है तो बहुत सारे लोग ऐसा भी कहने लगे हैं कि नहीं नहीं 33 करोड़ देवी देवता तो होते नहीं है जी, ये तो आ, कुछ करोड़ होते हैं। कुछ लोग कह रहे हैं नहीं नहीं हजारों में होते हैं, कुछ लोग तो ऐसे पहुंच गए नहीं नहीं 33 कोटि होते हैं। और फिर क्या कर रहे हैं लीपापोती के लिए कि भाई ये 33 कोटि क्या, उसमें तो प्रकार है, टाइप है। तो भैया टाइप है तो आप बता दो ना कि हर टाइप में कितने कितने लोग हैं, कितने कितने देवता हैं। ये तो वर्गीकरण होता है ना। आप किसी को कह दोगे कि जैसे इस्लाम है, कह दोगे कि भाई इस्लाम में दो तरह के लोग हैं, एक जनरल तौर पे शिया और सुन्नी। तो भैया शिया और सुन्नी, इससे उनकी पॉपुलेशन थोड़े पता चल रही है। आपने तो प्रकार दो डिवीजन कर दिया ना। आप अगर 33 कोटि बता रहे हो तो टोटल संख्या भी तो बता दो अपने देवताओं की कि कितने हैं। इसका क्या मतलब है 33 कोटि कह देने का? तो ये लीपा पोती है दोस्तों, तो इसीलिए मैं इसको थोड़ा सा आज खुलकर चर्चा ही कर लिया जाए, ताकि बहुत सारे लोग जो हैं वो बेचारे घबरा गए। कई सारे मैं नास्तिकों को देखता हूँ, रेशनल हैं, हिस्ट्री ना पढ़ते हैं ना धर्म ग्रंथ खोलते हैं। हम लोग खोलते हैं तो दर्द होने लगता है उनको। और जब कहीं कहीं कुछ बोलने जाएंगे तो 33 करोड़ बोलेंगे, वो नीचे से आके भक्त जो कहेगा नहीं नहीं 33 कोटि नहीं जी, 33 कोटि से होता है जी, करोड़ नहीं जी, करोड़ नहीं होता है। दो चार अपना व्हाट्सअप यूनिवर्सिटी में बना के रखा होगा फेंक बातें, वो कुछ गपोड़ देगा और ये अगली बार से फिर 33 कोटि कहना शुरू कर देंगे। सोचेंगे कि करोड़ कह दूंगा ना तो फिर नीचे लिखने लगेगा वो। ऐसे इतने भी फट्टू लोग होते हैं। तो इसीलिए इस पर खुलकर चर्चा होनी ज़रूरी है कि माजरा क्या है, करोड़ कहना चाहिए, कोटि कहना चाहिए, ठीक है ना, ये क्लियर होना चाहिए। तो दोस्तों ये डिस्क्लेमर है, लीगल डिस्क्लेमर है। आप सभी जानते हैं कि यहाँ पे जो भी प्रेजेंटेशन होती है, जो भी यहाँ पे स्ट्रीम होती है, हम सभी का उद्देश्य साइंटिफिक टेम्परामेंट को इंकरेज करना होता है। तो चले आगे बढ़ते हैं। ये आप देख सकते हैं 33 कोटि देवी देवता का ये एक मैसेज खूब वायरल चल रहा है, इसको वायरल कराया जा रहा है। ऐसा दिखाया जा रहा है कि भाई जो ब्राह्मण धर्म है उसमें कोई 33 करोड़ नहीं रहते, बल्कि 33 कोटि देवी देवता रहते हैं, ऐसा बताया जा रहा है। तो इसीलिए हम जो है ना इसको अच्छे से समझ ही लेते हैं, और समझ लेंगे तो फिर ज़्यादा दिक्कत रहेगी नहीं।
अच्छा, एक चीज और है इसमें कि जो स्क्रीन पे आप देख रहे होंगे, थोड़ा एक बार ध्यान से देख लीजिए इन्होंने किस तरह से बांटा है। वो देखकर आपको थोड़ा सा माजरा समझ में आने लगेगा कि ये पूरा का पूरा इनका, इन्होंने कौन सा माजरा खड़ा किया हुआ है। अच्छा, यहाँ पे 33 को भी, अ, कोटि देवी देवता जो है, इसमें इन्होंने क्या लिखा है, 8 वसु, 11 रुद्र, 12 आदित्य। कितना हो गए, 31 हो गए। फिर आगे क्या लिखते हैं, एक इंद्र एक प्रजापति, लिख दिया इनका, इनका काम था लिखना, लिख दिया, 33 हो गए। अब ये 8 वसु क्या बताते हैं, जरा सुनिए ध्यान से। 8 वसु में अग्नि, पृथ्वी, वायु, अंतरिक्ष, आदित्य और ये ध्रुव, चंद्रमा और नक्षत्र। अब ये बताइए कि ये सब देवी देवता हैं, इनके जो 33 कोटि के देवी देवता हैं, ये देवी देवता है। अग्नि देवी देवता है, हम्म, पृथ्वी देवी देवता है, वायु देवी देवता है, हैं, अंतरिक्ष, आदित्य, ध्रुव, चंद्रमा, नक्षत्र, ये सब देवी देवता हैं। ये 8 तरह के हैं। तो भैया जब आप कह रहे हो कि 33 कोटि या कोटि का मतलब प्रकार बता रहे हो, तो ये 8 वसु लिखने की क्या जरूरत थी? बोलते कि पहला प्रकार, पहला प्रकार वसु है, अब वसु में इतने ये 8 देवता रहते हैं, ये बोलना चाहिए था ना भाई। जब आप ये कहोगे कि 33 कोटि, तो या तो आप 33 प्रकार बताओ और हर प्रकार में कितने देवता हैं ये बताओ। तो ये कितनी मूर्खता भरी, मतलब कौन जाहिल व्यक्ति होगा जो ये कैरेक्टराइज किया होगा, ये समझिए। ये कितने धूर्त होते हैं, कितनी बेवकूफ़ी भरी बातें ये लोग लिख के कितना बेवकूफ़ बनाते हैं, आप यहाँ से क्लियरली अंदाजा लगा सकते हैं। अगर यह पहला टाइप है तो क्या पहला टाइप का ये 8 देवता हैं? भाई बिल्कुल टेक्निकल इशू है, टेक्निकली आप सवाल खड़ा कीजिए ना, साइंटिफिक आप सवाल खड़ा करेंगे ना इन पे। तो ये पहला टाइप होना, तो ये देखिए क्या लिखता है, 8 वसु। अबे तो 8 वसु में ये देवता है तो सीधे कहो ना कि पहला कोटि है, पहला कोटि में 8 देवता। दूसरा कोटि रुद्र, कह दो कि ये दूसरा, ये दूसरा कोटि है, इसमें 11 देवता है, कहो ना भाई, क्यों नहीं कह रहा है? कह रहा है 11 रुद्र। अरे तो रुद्र अगर दूसरा कोटि है तो इसमें 11 देवता होने चाहिए थे। देखिए क्या क्या इनके कौन से देवता है, प्राण, अपान। अपान क्रिया आप समझते हैं ना, वायु का छोड़ना आना, इसी को अपान कहते हैं। अब वायु कहाँ कहाँ से छोड़ते हैं ये आप समझिए। तो प्राण, अपान, व्यान, समान, उदान, नाग, कूर्म, कुकल, देवदत्त, धनंजय और 11वां जीवात्मा। समझ रहे हैं? ये जीवात्मा कभी कभी कहते हैं, कभी कभी इसी को आत्मा आत्मा करने लगते हैं। गीता में भी जाइएगा तो बेचारा कंफ्यूज है, कभी जीवात्मा कहेगा कभी आत्मा कहेगा।
और कभी कभी ये अंतर भी समझाना शुरू कर देंगे। अब बताइए, इसको ये लोग बता रहे हैं कि ग्यारह जो है देवता है, फिर कहेंगे रुद्र जो है ये महादेव हैं या शिव हैं, ये बताएंगे। तब बता दो कि शिव के क्या ग्यारह ये रूप हैं क्या ये, या रुद्र जो है ग्यारह देवता हैं? हम्म, प्राण देवता हो गया, अपान वायु छोड़ना लेना ये सब वो हो गया, देवता हो गया ये। तो दूसरा कोटि आपने देख लिया, पहला कोटि में आठ देवता इन्होंने बताया, दूसरा कोटि में ग्यारह देवता। तीसरा कोटि जो है इसमें बता रहे हैं बारह आदित्य हैं। तीसरा कोटि में बारह आदित्य हैं। अब ये सबसे इनकी बड़ी कहानी सुन लीजिए। ये कह रहे हैं बारह महीनों के नाम। भाई एक चीज ये बताओ कि जो बारह आदित्य हैं आपके, मतलब तीसरा जो कोटि है उसमें बारह महीने का नाम, अब महीना भारत में कब से शुरू हुआ है, किसी को आइडिया है आप लोगों को? साइंस जर्नी पे वीडियो 148, 149 आप देख लीजिएगा, कैलेंडर पे इतिहास है, वहाँ पे कैलेंडर का इतिहास मैंने दिखाया है। वहाँ पे साफ-साफ आपको पता चलेगा कि भारत में कैलेंडर का इतिहास तो पहली सदी से शुरू हुआ, उसके पहले मौर्यों ने अपना कैलेंडर शुरू किया था, उससे पहले Buddha संवत भी आया था, Buddha के समय से जो काउंट किया जाता है। लेकिन ये बारह महीने वाली जो बात है ये तो बनी है पहली सदी से, जब कुषाण का बौद्ध कैलेंडर शुरू हुआ, कनिष्क वाला जिसको आजकल शक संवत कहा जाता है, भारत का नेशनल कैलेंडर जिसको कहा जाता है, वो तो पहली सदी में बौद्धों का जो कुषाण का 78 एडी वो शुरू हुआ, जिसको विक्रम संवत कहा जाता है, जो ईसा से भी अंठावन साल पहले चलता है। वो चलता जरूर है लेकिन बना है वो दसवीं सदी के बाद। दसवीं ग्यारहवीं सदी में भी जब अलबरूनी भारत आया तब तक भी वो नहीं चलता था। पूरा अलबरूनी अपने किताब में इतनी मोटी इतनी इतनी सारी किताबें लिख गया, पंडितों के यहाँ रह के संस्कृत पढ़ा लिखा, उनको अरबी सिखाया पढ़ाया ट्रांसलेट किया। अब वो पूरा का पूरा विक्रम संवत इस्तेमाल ही नहीं किया, उसने पूरा शक संवत इस्तेमाल किया। इसका मतलब कि ग्यारहवीं सदी तक भी पूरे इंडिया में ब्राह्मणों के पास भी कोई कैलेंडर अपना नहीं था, वो सब भी शक संवत ही इस्तेमाल करते थे। तो अब, अब ये बताइए कि ये बारह महीना का नाम जो है शक संवत, उसको ये लोग देवता बना दिए। ये त-, ये तीसरा कोटि का देवता हो गया, हम्म, ये तीसरी कोटि का देवता हो गया। तो भैया एक कोटि, दो कोटि, तीन कोटि, ठीक है, तीन कोटि में इकतीस देवता हो गए। चौथा कोटि क्या है? चौथा कोटि इनका है ही नहीं। चौथा में कह रहा है इंद्र, इंद्र को कह रहा है बिजुली। अरे भैया इंद्र बिजुली नहीं है, ये दयानंद सरस्वती का वेद थोड़े है। अठारह सौ एटीन सेवेंटी नाइन में ऋग्वेद भाष्य भूमिका में अनुवाद कर रहे हैं, इंद्र को जो है बिजुली बता रहे हैं।
पानी का देवता है ना, बिजली बोल दो उसको। अब तो पोल खुल जाएगी ना उसकी, पोल खुल जाएगी तो उसको बिजली बोल दो। दूसरा, अब प्रजापति, प्रजापति को यज्ञ बोल दिए। प्रजापति कौन है? ये तो ब्रह्मा है, इसको यज्ञ बोल दिए। चलो मान लिया कि इस कोटि में एक एक देवता है, तो भैया 5 कोटि हुई ना, 5 कोटि हुई। फिर ये 33 कोटि कहने का क्या मतलब था? ये कौन बेवकूफ जो है ये कह दिया कि 33 कोटि देवी देवता होते हैं। अरे जब आप जो चीज दिखा रहे हो, जो वायरल करा रहे हो, इसमें आपको दिखाना चाहिए कि 5 कोटि होता है। इस 5 कोटि में पहला कोटि में 8 होता है, दूसरा में 11 होता है, तीसरा में 12 होता है, चौथा में 1 होता है, पांचवा में 1 होता है, कह देते। अब यज्ञ देवता हो गया, अब बिजली देवता हो गया, तब बादल क्या हुआ? ये राम कृष्ण और ये जो लक्ष्मण, ये जो 4 भाई अवतार ले रहे थे, इन सब का क्या किया जाए? उनकी पत्नियां जो देवियां उतर रही थी, अप्सराएं जो आ रही थी, इन सब का क्या किया जाए? और कृष्ण जो हैं, कृष्ण आ गए थे, उनकी 16,000 पत्नियां थीं, एक 16 लाख बेटे पैदा हो गए हैं, उन सब का क्या किया जाए? ये हनुमान जी वगैरह लोग हैं और <clears throat> और भी तरह तरह के जो बानर सेना में शामिल थे, एक जामवंत थे, इन लोगों का क्या किया जाए? जटायु था, अब उन सब का क्या किया जाए जो कृष्ण जो कृष्ण लीला जो चलता था, आ कृष्ण पेड़ के बीच में फंसा के आ पेड़ तोड़ देते थे, आ किसी ताड़का राक्षसीन को मार देते थे, आ मरने के बाद से उस स्वर्गलोक चली जाते थे। सब कहते थे कि उनको श्राप मिला है, किसी जन्म में ये देवता थे, पिछला जन्म में श्राप मिला था इसीलिए राक्षस बन गए थे। वो सब देवता कहाँ काउंट होगा? काउंट करना है कि छोड़ना है, क्या करना है उनका? तो ये देखें, ये कितनी मूर्खता भरी चीज फैलाई गई है। ये 5 पांडव हो गए, इनकी जितनी कहानी पढ़िएगा सब में तो देवी ही देवता है, हैं? उनका क्या किया जाए? इंद्र के दरबार में इतने सारे देवी देवता हैं, उनका क्या किया जाए? तो ये आप देख पा रहे होंगे कि ये जो भी कह रहा है 33 कोटि देवी देवता, वो सिर्फ बेवकूफ बना रहा है हमें। सीधे सीधे देखिए, एक आदमी लिखते हैं 56 करोड़ भवानी भी, ठीक है ना, 56 करोड़ भवानी भी लिख रहे हैं। तो हमें ये चीज जो है ना समझना पड़ेगा कि कोई 33 कोटि नहीं, सीधे करोड़ कहा कीजिए।